इस चेप्टर में हम लोग देखेंगे जेरन इवम भुरूनिय विकास इसमें अभी तक जितने प्रस्न आये हैं अलग लग एक्जाम्स में उसको देखेंगे क्योंकि ये बुक हम लोग जान है ये है सामानी विज्ञान है और ये पुर्वावलोकन है घटना चकर का है ये यानि reproduction कहलाता है परजनन में भाग लेने वाले अंगों को परजनन अंग तथा जीव विशेश के सभी परजनन अंगों को सम्मिलित रूप से परजनन तंत्र यानि reproductive system कहते हैं परजनन के माध्यम से परतिक जीवधारी अपने समान जीवों को पैदा करता है मानव भी अन कसे रुकियों की तरह एक लिंगी यानि यूनि सेक्सवल होता है अर्थात इनमे नर तथा माधा के जननांगों और लेंगी कलक्षनों में बिन्यत होती है पुर्सों में एक जोड़ी विर्शन यानि टेस्टीस तथा इस्त्रियों में एक जोड़ी अंडासे यानि ओवरीज परमुक जननांग होते हैं मानव में निशेचन यानि फर्टिलाइशन की क्रिया अंडवाहिनी यानि ओविडक्ट या फैलेवपीयूनियन नली यानि फैलेवपीयूनियन ट्यूब में समपन होती है यहां नर युगमक सुक्रानु तथा माधा युगमक अंडानु में निशेचन क्रिया के दोरा युगमनर्ज यानि जाइगोट का निर्मान होता है जो कि द्विगुनित यानि डाइप्लॉइड होता है और विकास कर स जिसू का निर्मान करता है मनुष्य में जर्म का समय निशेचन के बाद आदर्स रूप से 266 दिन या 38 सप्ता का होता है पहले और बाद में भी बच्चे का जर्म हो सकता है यह एक नॉर्मल केल्कुलीशन है माधा जरन पत्थ में पहुंचने के पस्चाद सुक्रानों की न 15-24 गंटों तक निशेचन के योग बने रहते हैं निशेचन किडिया के बाद यूगमनर्ज अर्था जाइगोट में विभाजन प्रारंब हो जाता है तथा क्रमस, मारूला, बलास्टूला वा गैस्टूला का निर्मान होता है गैस्टूला के निर्मान की प्रक्रिया तीस का हिर्दय अपने पडिवर्धन यानि डेवलोप्मेंट के चतुर्त सप्ताह में अस्पंदन करने लगता है गर्व काल के पर्थम दो सप्ताह को पुर्व भुरूनिये अवस्था यानि प्री इंब्राइकोनिक स्टेज काते हैं जबकि तीसरे से आठवे सप्ताह को भुर भुरून काल यानि फॉइटल पिरियेट काते हैं जिसमें उत्तकों तथा आंगों का पड़ी पक्वन तथा सारिक विर्धी होती है उल्व या एमिन्याइन में उल्वी तरल एम्नियोटिक फ्लूर भड़ा होता है जो कि भुरून को नम बनाए रखने बाहरी दवाब तथ धक को इत्यादी से इसकी सुरक्षा करने का काली करता है जरावयू या कोडियो नामक कला गैसिये विन्यमें का नियंतरन करती है जबकि अपड़ा पोसिका या एलेंटाइक कला एलेंट्रोनिक मेंबरन भुरून के उपापचई अप्सिस्ट पदार्थ यानि मेटा बोरिल गैसिये विन्यमें में सहयोग करता है अब प्रशनकोस को देखते हैं निसेचन की क्रिया कहा होती है तो यह होती है अंडवाहनी में अबड़ाहनी में होती है देखे थोड़ा डिटेल से देखते हैं निसेचन यानि फटिलाजेशन की क्रिया अंडवाहनी में संपन होती है या नर्द युगमक यानी सुक्रणू तथा मादा युगमक अंडानू में नीसेचन क्रिया के दोरा युगमनज यानी जायगोट का निर्मान होता है जो दूइगुनित यानी डाइपलॉईड होता है और विकास कर सिशू का निर्मान करता है मनुष्य में जन्म का समय निशेचन के बाद आधर्स रूप से 266 दिन या 38 सप्ताखा होता है मानों में शरील के निमलिकित भागों में से किस एक में सुक्रानू डिम्ब का निशेचन करता है तो ये करता है डिम्ब वाहिनी नली में पुरूस का सुक्रानु महिला के डिम ओवम को डिम वाहिनी नली यानि फैलो पिनियन ट्यूब में निशेचेत करता है। मादा जनन पत में पहुँचने के पहचात मानव सुक्रानु अपनी निशेचें छमता सुरक्षित रखते हैं। मानव भुरून का हिर्दय कब अस्पंदन करने लगता है। अपने पडिवर्धन के चतुर्थ सप्ता हमें ये अस्पंदन करने लगता है और देखा भी जा सकता है। जैसे कि कौमना आप कभी भी जो कभी जैसे सोनोग्राफी में अगर बच्चे को देखा जाता है न तो एक बिंदु जैसा दिख जाएगा। हिर्दय का अस्पंदन जो है वो करता हुआ दिखाई दे जाएगा। भुरुण ये विकास के तीसरे से आठवे सपता को भुरुण विकास काल यानि Embryo Development Period काते हैं क्योंकि यह अंग विकास का मुखी समय होता है। तीसरे महिने से जन्म तक के समय को भुरून काल यानि फॉइटल पिडियेट काते हैं जिसमें उत्तकों तथा अंगों का पड़ी पक्वन तथा सारीडिक विड़ी होती है निमलिखित में से कौन सी कला पड़ी वर्धन सील भुरून की सुसकन से रक्षा करती है तो यह उल्ल को नम बनाए रखने बाहरी दवाब दथा धको इत्यादि से की सुरक्षा करने का कारे करता है देखिए इसमें बताने लाग काफी कुछ है और काफी लंबी क्लास खीची जा सकती है लेकिन competitive point of view से उसका कुछ विशेश लाब नहीं है तो जितने प्रस्न पांच प्रस्न मैंने यहां जो बताए हैं यह बहुत महत्पूर्ण प्रस्न है इतने से आपका काम चल जाएगा बाकी जो और भी रामायन होती है और इसकी महाभारत है फिजूल की वो हम फिर कभी बाद में जो हमारे स्कूल या कॉलेज लेवल में जो एक्जामस होते हैं उसके काम के हो सकते हैं लेकिन competitive point of view से उसका बहुत अच्छा इस्तिमाल नहीं हो सकता तो अभी के लिए इतना ही फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद धन्यवाद